हाँ जी किसान साथियों, मेरे Farming Passion यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से स्वागत है। किसान भाइयों, आज हम लेकर के आए हैं एक ऐसी वीडियो जो बहुत ही रेयरली मिलने वाली है आपको। Kubota mu पचपन जीरो दो के ऊपर जो स्ट्रॉ रीपर विश्वकर्मा की लगी हुई है, इसकी परफॉर्मेंस भी दिखाएंगे और ड्राइवर साहब से अगर पॉसिबल होता है तो हम बात भी करवाएंगे, कितनी डीजल खपत करता है, कितना हीट होता है ये ट्रैक्टर, सारी चीज़ें आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाली। किसान भाइयों, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप जाकर के मेरे चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कीजिएगा और बगल में बने बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे क्लिक करके ऑन जरूर कर लीजिएगा। तो किसान भाइयों, ये ट्रैक्टर जो खरीदा गया है सुल्तानपुर से खरीदा गया है और विश्वकर्मा की सात सौ इकतालीस यानी छप्पन इंची मशीन है और पीछे जो ट्राली लगी हुई है काफ़ी बढ़िया ट्राली और बिल्कुल साइलेंट ट्रैक्टर है जैसा कंपनी दावा करती है। और इसके आर पी एम की अगर हम बात करें तो अठारह सौ आर पी एम पर यह ट्रैक्टर चल रहा है और इसी ट्रैक्टर के ऊपर मैं बैठकर वीडियो बना रहा हूँ। और आप लोग देख सकते हैं किसान भाइयों, काफी स्मूथली वर्क कर रही है मशीन। कौन से गियर में भैया?
दो नंबर में दो नंबर के दो में।
एक आ, लो के दूसरे गियर में ये मशीन चल रही है और आप लोग देख लीजिए, पीछे भूसा मशीन लगने के बावजूद इस ट्रैक्टर के अंदर एक्स्ट्रा कोई वाइब्रेशन नहीं होने वाली है, तो काफी बढ़िया। और इसका टेम्परेचर भी आपको मैं दिखाऊंगा कितना हीट होती है ये मशीन, बिल्कुल ही नॉर्मल टेम्परेचर।
अरे तो हल्का नरम ये नरम नरम है, नहीं टेम्परेचर उठता ही नहीं।
हम्म अच्छा, अभी आप मशीन चला लीजिए, आपको थोड़ा सा आप बात करेंगे, जानकारी चाहेंगे हम। तो किसान साथियों, आपने देखा ये ट्रैक्टर और इसकी परफॉर्मेंस, और ड्राइवर साहब जैसे ही थोड़ा फुर्सत होते हैं आपकी मैं बात कराऊंगा। और बिल्कुल नया ट्रैक्टर, बिल्कुल नई मशीन आ, ये है और इसकी परफॉर्मेंस, इसकी डीजल खपत के बारे में भी जानेंगे किसान साथियों कि कितनी डीजल खपत एक ट्राली के ऊपर ये करके देता। क्या हकीकत में जो कंपनी दावा करती है कि मेरा ट्रैक्टर सबसे कम डीजल खपत करता है और सबसे कम वाइब्रेशन करता है, हीट वाला जो टेम्परेचर होता है, जैसे कि बाकी का मैंने बहुत सारी वीडियो बनाई है किसान भाइयों, बहुत सी कि वो ट्रैक्टर बिना बोनट खोले बिल्कुल चलते नहीं, हीट इतना बताते हैं कि उसका कोई जवाब नहीं। तो मेन टॉपिक जो था किसान भाइयों, बहुत ही कम इस ट्रैक्टर की जो वीडियो है वो मिलेंगी, लेकिन इसकी परफॉर्मेंस जो निकल करके आ रही है, जो लान है, आपको मैं एक नज़र मरवाऊंगा लान के ऊपर। जैसा कि अभी ड्राइवर ने बताया कि लान काफ़ी नरम है, अभी हाल ही की कटाई हुई है, गेहूं है और बिल्कुल नरम। तो इस तरीके से लो के दूसरे गियर में इस ट्रैक्टर की आप परफॉर्मेंस देखिए, किसी भी प्रकार का कोई भी क्लच नहीं दबा रखा है किसान ने, और लो के दूसरे गियर में काफ़ी बढ़िया चाल, काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस, बिल्कुल साइलेंट ये ट्रैक्टर। और इसको तीन नंबर में लगवा के देखते हैं। ड्राइवर साहब तीन नंबर लगाओ, तीन नंबर, तीन नंबर। हाँ, तो जहां ज्यादा लान मिलती है किसान साथियों वहां मैं दिखाऊंगा आपको। और एक बात मैं जरूर कहूंगा किसान साथियों, अगर जो कोई भाई ये ट्रैक्टर खरीदना चाहता है तो इस वीडियो को पूरी तरीके से देखिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको इंफॉर्मेशन है वो मैं पूरी दिलवा के जाने वाला हूँ, और डीजल खपत के बारे में, इसके रख रखाव के बारे में किसान साथियों, और कोई मेंटेनेंस आया है कि नहीं आया है, सारी चीज़ें आपको मिलेंगी इसी वीडियो के माध्यम से। किसान साथियों हमारे सामने खड़े हैं इस ट्रैक्टर के ऑनर, उनसे भी बात करवाएंगे और इनका नाम और पता भी जानेंगे। नमस्कार सर।
भैया
तो सर थोड़ा सा तेज बोलिएगा, माइक लाना भूल गए हम।
अच्छा,
तो ये बताइए सर, पहले तो अपना नाम और पता बता दीजिए।
मनोज सिंह, उमराडी,
जी, उमराडी और डिस्ट्रिक्ट अमेठी।
डिस्ट्रिक्ट अमेठी, गौरीगंज जामो।
जी, तो गौरीगंज जामो। तो सर जैसा कि ये ट्रैक्टर है, आप कब खरीदे थे इसको?
जी। एक साल हो गया।
एक साल हो गया, दो हज़ार तेईस में, तीन जनवरी, और ये अप्रैल चल रहा है। तो जैसा कि इस ट्रैक्टर को खरीदने के बाद जैसा कंपनी दावा करती है कि मेरा ट्रैक्टर सबसे कम डीजल खपत करता है, तो प्रेजेंट टाइम में ये जैसा भूसा मशीन आप चला रहे हैं, लान भी अभी हरी है, गीली है लगभग मान के चलिए, वो कड़ापन नहीं आ पाया है, तो ये डीजल की खपत इस टाइम पे कितना कर देता होगा?
जी हाँ हाँ हाँ। इस समय पे पाँच प्लस जा रहा है।
पाँच प्लस।
प्लस।
तो कंपनी का दावा उस हिसाब से तो फेल होना चाहिए कि कंपनी तो कहती है कि मेरा ट्रैक्टर ट्रैक्टर इंडस्ट्री में सबसे कम डीजल खपत करता है, पाँच प्लस।
हाँ, पाँच प्लस जा रहा है।
अगर नार बहुत लान जो है एकदम सूख जाती है तो मान के चलिए चार लीटर पर ट्राली निकाल के एवरेज देगा।
मतलब हाँ, नमी है। चार साढ़े
ये आपने घंटे का हिसाब बताया हमको या ट्राली के पीछे का बताया आप?
घंटे का।
ये घंटे का।
हाँ, घंटे का होता है ना, ट्राली पीछे ट्राली ही का हिसाब नहीं है ये।
अच्छा, एक ट्राली अगर भरने में जो समय लगता है जी,
ये जो है ये घंटे का एवरेज निकाला जाता है।
अच्छा एक घंटे का।
हाँ, एक घंटे का। भाई कहीं कहीं पता लगता है कि अच्छी लाख है तो बीस मिनट में ट्राली फुल हो गई, तो उसमें उसका डीजल का थोड़ी ना वो पता लगेगा, वो तो घंटे वाइज घंटे वाइज।
तो जैसे कि जी जी जी, नहीं नहीं, वो तो उसी हिसाब से भाई ट्राली पीछे आ जाएगा।
हाँ,
तो किसान साथियों ये घंटे का डीजल खपत है। और मेंटेनेंस की अगर बात करें, जब से आपने एक साल हो गया इस ट्रैक्टर को खरीदे हुए, तो कैसा अनुभव रहा आपका कि ये ट्रैक्टर मेंटेनेंस सर्विस वगैरह कोई दिक्कत नहीं अभी तक, कोई एक रुपए का खर्चा?
मेंटेनेंस मेंटेनेंस में तो ठीक है। हाँ, सर्विस है कोई नहीं ना, सर्विस के अलावा कोई एक पैसे खर्च नहीं।
तो ये ट्रैक्टर आपने कहाँ से खरीदा था?
सुल्तानपुर।
सुल्तानपुर हिंदुस्तान ऑटोमोबाइल से। तो किसान साथियों हमारे यूट्यूब चैनल पर उस एजेंसी की वीडियोज पड़ी हुई हैं, अगर आप ये ट्रैक्टर खरीदना चाहते हैं तो ज़रूर विजिट कीजिएगा हमारे चैनल पर, उनका नंबर भी मिल जाएगा। तो ये हमारे किसान साथी थे। और इस ट्रैक्टर की जो है आपको हम परफॉर्मेंस भी अभी और भी दिखाएंगे। ये मशीन आप लोग देख लीजिए, और काफी बढ़िया परफॉर्मेंस और बिल्कुल साइलेंट ट्रैक्टर, बिल्कुल ही साइलेंट ट्रैक्टर जैसा कंपनी दावा करती है, बिल्कुल ही साइलेंट ट्रैक्टर है। भूसा मशीन चलने के बावजूद भी किसी भी प्रकार की वाइब्रेशन इस ट्रैक्टर के अंदर नहीं मिलने वाली है। पुली की अगर बात करें तो भैया पुली कौन सी लगी है इस मशीन के अंदर?
नौ सत्रह है।
सत्रह नौ की पुली इस ट्रैक्टर के ऊपर लगी हुई है मशीन में। आप लोग के पास अगर कुबोटा का ट्रैक्टर है तो विश्वकर्मा का एक एक बराबर वाला गियर है, सत्रह नौ की पुली लगी हुई है किसान साथियों। तो इसकी परफॉर्मेंस आपको मैं दिखाऊंगा। तो किसान भाइयों आपको मैं भूसे की क्वालिटी दिखाता हूँ। ये देख लीजिए, बिल्कुल हरा चारा, जैसे हरा चारा कहते नहीं है, बिल्कुल ही हरा भूसा है और बिल्कुल ही नरम। तो इस कंडीशन में जाहिर सी बात है कि ट्रैक्टर डीजल ज्यादा जरूर करे उठाएगा, लेकिन भूसा बिल्कुल महीन है, किसी भी प्रकार की कोई मोटाई भूसे के अंदर आपको नहीं मिलेगी।
वो तो है।
बिल्कुल महीन भूसा बना के दे रही है विश्वकर्मा की ये मशीन। डिरबा वालों की ये मशीन है, भूसे की क्वालिटी में नंबर एक। और जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, अभी इसी साल की शायद खरीदी हुई ये मशीन, दो दिन पहले ये मशीन खरीद के लाया है किसान और रीपर पे चला रहा है।
अभी अभी दो दिन हुए।
काफी बढ़िया परफॉर्मेंस, अभी आगे भी आपको इसकी परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी। भाइयों आप लोग देख लीजिए इस ट्रैक्टर की परफॉर्मेंस। लो के पहले गियर में ट्रैक्टर चल रहा है, किसी भी प्रकार की बिल्कुल लाइन पर ये ट्रैक्टर चल रहा है। थोड़ा सा क्लच देना पड़ा, लेकिन जिस हिसाब से ये लाइन बिल्कुल नरम है उस हिसाब से कोई भी दिक्कत या कोई भी आर पी एम ड्रॉपेज इस ट्रैक्टर के अंदर आपको नहीं देखने को मिलने वाली है। तो किसान भाइयों इस ट्रैक्टर की आप परफॉर्मेंस देखिए, बिल्कुल लाइन के ऊपर, वाइब्रेशन तो नाम मात्र हो। इस ट्रैक्टर के बगल में बिल्कुल मैं खड़ा हुआ हूँ, नॉइज बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल साइलेंट ट्रैक्टर। तो जैसा कि मैंने बताया आपको और किसान ने भी बताया इस ट्रैक्टर के डीजल की खपत के बारे में, इस ट्रैक्टर के मेंटेनेंस के बारे में, इस ट्रैक्टर के परफॉर्मेंस आप लोग देख ही रहे हैं। तो यही सारी चीजें किसान भाइयों थी इस ट्रैक्टर के बारे में। और बहुत ही कम वीडियो आपको मिलेगी यूट्यूब के ऊपर। तो जिन भाइयों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है उन भाइयों से हमारी रिक्वेस्ट है कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पे जाकर के ऑल पे क्लिक जरूर कर लें, क्योंकि जैसे ही मैं वीडियो कोई भी अपलोड करूँगा उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा। ट्राली की हम बात करें तो बिल्कुल ना ज़्यादा बड़ी ट्राली है और ना ज़्यादा छोटी ट्राली है। तो लगभग पाँच से छः कुंटल के आसपास का भूसा इस ट्राली के अंदर आने वाला है।
काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस ट्रैक्टर दिखाता हुआ, और सत्रह सौ आर पी एम पर ये ट्रैक्टर चल रहा है। सत्रह नौ की पुली लगी हुई है, एक एक का गियर इस मशीन के अंदर इंस्टॉल किया गया है, जिसकी वजह से सत्रह नौ की पुली बिल्कुल सेट चल रही है। किसी भी प्रकार की इस मशीन के अंदर या आर पी एम ड्रॉपेज के अंदर कोई भी दिक्कत नहीं है किसान भाइयों। तो जब भी आप लोग रीपर खरीदें तो डीलरशिप पर ज़रूर एक बार ये कहें कि हाँ हमारी पुली ज़रूर मैच करवा दीजिए। जब तक आप पुली नहीं मैच करवाएंगे ट्रैक्टर की परफॉर्मेंस अच्छी नहीं निकल के आएगी और आर पी एम भी किसी भी प्रकार से इस ट्रैक्टर के अंदर ड्रॉपेज नहीं है। तो एक बात की और सावधानी रखें, जैसा कि बहुत से किसान भाई क्लच के ऊपर पैर रखे रहते हैं, तो उनसे हमारी रिक्वेस्ट है कि क्लच के ऊपर बिल्कुल भी पैर न रखें। पैर रखने के सबसे बड़ा दिक्कत आपको क्लच जा सकती है आपके ट्रैक्टर की। आप ट्रैक्टर के क्लच पैडल पर जब जरूरत हो आपको तभी क्लच के ऊपर पाँव रखें। तो किसान भाइयों परफॉर्मेंस देख लीजिए आप लोग, काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस इस ट्रैक्टर की और इस स्ट्रॉ reeper की। बिल्कुल मशीन साइलेंट, ट्रैक्टर तो बिल्कुल ही साइलेंट, उससे भी ज़्यादा साइलेंट। और लान की अगर बात करें तो काफ़ी बढ़िया लान है इस खेत में, बहुत ही बढ़िया। किसी भी प्रकार की कोई भी इसके अंदर आर पी एम ड्रॉपेज की समस्या नहीं मिलेगी आपको। और अगर आप इस ट्रैक्टर को खरीदना चाहते हैं तो इनका नंबर भी आपको सामने की तरफ दिख रहा होगा, आप लोग देख लीजिए। और दो हज़ार तेईस जनवरी का ये खरीदा हुआ ट्रैक्टर है, Kubota mu पचपन जीरो दो, और काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस। अगर हीट की हम बात करें तो किसी प्रकार के इस ट्रैक्टर के अंदर, इस मशीन के द्वारा कोई भी ट्रैक्टर के अंदर हीटिंग की समस्या नहीं है। किसी भी प्रकार का आपको बोनट नहीं उतारना है, घूमने वाली जाली नहीं लगानी है या मच्छरदानी नहीं लगानी है। जैसे ट्रैक्टर आप लाए वैसे ही आराम से रीपर के साथ जोड़िए और रीपर चलाना बिल्कुल स्टार्ट कर दीजिए। तो किसान भाइयों यही सारी चीज़ें थी आज की वीडियो, और आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। किसान से भी मैंने बात करवाई है, तो मिलेंगे किसी ऐसी ही और भी इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय जवान जय किसान साथियों।